अगर आप एक से ज़्यादा GST यूज़ करते हैं, मींस चाहे आप अलग अलग स्टेट में सप्लाई करके यूज़ करते हो, मतलब GST नंबर आपके पास डिफरेंट है, या उत्तर प्रदेश का लाइक अलग है और दिल्ली का अलग है आपका, या फिर अगर कैटेगरी वाइज देखें तो आपका प्रोप्राइटरशिप का अलग है, पार्टनरशिप का अलग है और कंपनी का अलग है। तो कई सारे GST अगर आप यूज़ कर रहे हैं, और उसमें दूसरी बात ये आती है कि उन जैसे सपोज़ मैं अगर आपको यूज़ बोलूँ तो आप पार्टनरशिप का भी यूज़ कर रहे हैं और प्रोप्राइटर का भी यूज़ कर रहे हैं। इन केस आप चाहते हैं कि पार्टनरशिप वाला मैं कैंसिल करा के GST और प्रोप्राइटर का ही आगे कंटिन्यू करूं, मींस पहली बात तो ये हो गई कि आप अपना एक GST cancel कराना चाहते हैं। आज का हमारा सबसे मेन टॉपिक है cancellation of GST registration. इसमें मैं इस वीडियो में आपको मैं ये बताऊंगा कि आप किस किस वे से कैंसिलेशन करा सकते हैं और कैंसिलेशन के वे क्या हो सकते हैं, क्या क्या प्रोसीजर आपको फॉलो करने पड़ेंगे। और आज जो ये वीडियो होगी, ये वीडियो में केवल आपको थोड़ी सी एक कैंसिलेशन की झलक दिखेगी कि कैसे आप कैंसिलेशन कर सकते हैं, उसके टर्म्स क्या क्या होते हैं। दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है Tax4wealth। मैं रंजन आज आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने GST से रिलेटेड ही नए टॉपिक के साथ। तो दोस्तों मैंने जैसा आपको बताया कि कैंसिलेशन आप कैसे करा सकते हैं। Cancellation of GST registration को समझने के लिए सबसे पहले आपको टाइप्स की ज़रूरत होती है कि कैंसिलेशन किस प्रकार से हो सकता है। कैंसिलेशन दो तरीके से हो सकता है, या तो आप सेल्फ करा दो कैंसिलेशन, मींस GST पोर्टल पे फॉर्म्स अवेलेबल होते हैं, उस फॉर्म के थ्रू आप सेल्फ कैंसिलेशन करा लो, या फिर आपको सो कॉज नोटिस आए, मींस सुओ मोटो भी बोलते हैं जिसे, ऑफिसर के थ्रू रिप्लाई आना वो बोलते हैं कि टैक्स ऑफिसर जो आपका है, असेसिंग ऑफिसर जो है आपका, वो आपको डिमांड रेज करता है कि आपने कुछ ऐसी आ, मैं उसे बोलूँ सर्कमस्टांसेस हैं जो आपने फॉलो नहीं किए, उनके कुछ स्पेसिफाइड सर्कमस्टांसेस हैं जो आपने फॉलो नहीं किए हैं, उसके बेस पे वो कहते हैं कि अब आपका GST कैंसिल हो सकता है। हालांकि उसका कुछ प्रोसीजर है, वो ऐसे डायरेक्टली आपको कैंसिल नहीं कर सकते आपका GST, आपको प्रॉपर सारी चीज़ें दी जाएंगी, नोटिस दी जाएगी, आपको टाइम दिया जाएगा, पूरी मतलब टाइमिंग ऑफ बीइंग हर्ड, पूरा टाइम आपको दिया जाएगा प्रॉपर कि हाँ अब आपका GST कैंसिल होगा अगर आप रिस्पॉन्स नहीं देते हो, या फिर आ, उसके बाद भी अगर आप उनको मतलब ऑफिसर को पूरी तरह से आप सेटिस्फाई नहीं कर पाते, तो वो तो हो गई ऑफिसर की बात। और दूसरा कि आप खुद से कैसे करा सकते हैं। खुद से कराने के लिए भी दोस्तों आपके पास कई सारे टर्म्स होते हैं।
जिसमें मैं बेसिकली आज तीन पॉइंट्स कवर करूंगा कि खुद से अगर आप कैंसिल कराना चाहते हैं तो क्या-क्या यूज़ होना चाहिए। पहला पॉइंट जिसमें आता है कि आपका बिजनेस जो है आपने सोल्ड आउट कर दिया है। मींस अगर आप पार्टनरशिप चला रहे थे तो वो पार्टनरशिप दूसरे के द्वारा टेक ओवर कर लिया गया है या फिर आपने सेल कर दिया है उसे, तो अब आप अपना GST कैंसिल करा सकते हैं फॉर्म के थ्रू। वो फॉर्म के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। आप फॉर्म के थ्रू कैंसिलेशन उसको डाल सकते हैं उसमें। और पहली बात तो आपको मैं क्लियर ये बता दूं कि आप डायरेक्टली कुछ चीज़ तो कैंसिल कर नहीं सकते, आप ऑप्ट कर सकते हो। ये जो वर्ड है ना ऑप्ट, ऑप्ट मतलब कि आप एक रिक्वेस्ट डाल रहे हो GST पोर्टल पे कि अब मेरे इस GST का कोई यूज़ नहीं रह गया है तो कृपया इसे कैंसिल कर दें। GST जब कैंसिल होगा आपका, जब असेसिंग ऑफिसर आपकी उस रिक्वेस्ट को देखेगा, वो सारी फॉर्म्स में आपने जो डिटेल्स भरी होंगी वो सारी डिटेल्स को वो वेरीफाई करेगा। अगर वो सेटिस्फाई है कि आपका GST कैंसिल होना चाहिए तो वो आपकी रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करेगा। मीन्स तीनों बेसिक पॉइंट जो मैं बता रहा हूँ उसमें से एक जो मैंने बताया उससे हट के ये पॉइंट है कि आप डायरेक्ट तो कैंसिल कर नहीं सकते, आपको ऑप्ट करना पड़ेगा। और ऑप्ट का प्रोसीजर और फॉर्म फिलिंग का प्रोसीजर वो पूरी एक सीरीज़ वीडियोस इसकी बनेगी। मैं आपको इस पूरी वीडियो में सारी चीज़ें बताऊंगा। ये वीडियो केवल मैं इंट्रो के लिए बता रहा हूँ कि आप कैंसिलेशन कैसे करा सकते हैं, ठीक है। तो मैंने पहला पॉइंट बताया कि आपने बिजनेस को सेल आउट कर दिया है या फिर बिजनेस आपका टेक ओवर हो गया है, तो जो other entity होगी, मींस जो अगली entity आपको टेक ओवर कर रही है या फिर जिसे आप बोल दें कि परचेजर कंपनी जो होगी उसके नाम से आप GST बनेगा, आपका पुराना GST कैंसिल हो जाएगा। सेकंड पॉइंट, आपका टर्नओवर इतना है, मीन्स आप पहले माइग्रेटेड आए थे। स्टार्टिंग में जब GST आया था तो उसमें से कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्हें ना चाहते हुए भी GST लेना पड़ा था। वो कैंसिलेशन के लिए उन्होंने कुछ ने तो तुरंत ही डाल दिया था, बट कुछ लोगों ने ये सोचा होगा कि चलिए मैं कंटिन्यू करता हूँ या फिर ऐसा बिजनेस ही मेरा है जिसमें मुझे कंपलसरी लेना पड़ेगा। लाइक इंटर स्टेट सप्लाई अगर आप कर रहे हैं तो आप GST कैंसिल नहीं करा सकते। हाँ, ऑप्शन है आपके पास कि आप कैंसिलेशन के लिए डाल सकते हैं, उसके लिए आपको कई सारी फॉर्मेलिटीज़ हैं, वो आप पूरी करेंगे फिर आपका कैंसिलेशन हो सकता है। बट ये मैंडेटरी हो गया था कि अगर आप इंटर स्टेट सप्लाई करेंगे तो आपको GST लेना ही पड़ेगा। अब अगर आप कैंसिलेशन कराना चाहते हैं तो इस केस में आपका तो या तो थ्रेशोल्ड लिमिट जिसे हम बोल रहे हैं, जैसे वो मींस कहीं टेन लाख है, ट्वेंटी लाख है, फोर्टी लाख है, वो एप्लीकेबिलिटी जो है आपकी, अगर वो थ्रेशोल्ड लिमिट आपकी कम है, मींस कैंसिलेशन का सबसे पहला पॉइंट आपका इस, इस सेकंड पॉइंट में ये आना चाहिए कि आपकी जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो कम हो।
मतलब 20 लाख अगर आप सपोज करके चल रहे हैं तो 20 लाख से अंदर ही आपका टर्नओवर जा रहा हो, तब आप कैंसिलेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सेकंड, अगर आपने उसी में थ्रेशोल्ड लिमिट अप्लाई अगर जहाँ पे नहीं हो रही है आपकी, मान लीजिए टर्नओवर ज़्यादा है और बट आपकी एग्जेम्प्टेड सेल में जाती है, फिर आप कैंसिलेशन कराना चाहते हो, मीन्स आपकी पूरी सेल्स एग्जेम्प्ट हो गई है तो आप कैंसिलेशन कराना चाहते हो, तो वो भी इसी पॉइंट में कवर हो जाएगा। कंफ्यूज बिल्कुल ना हो, मैं आपको क्लियरली बताना चाहूँगा। मैंने अभी तक दो बेसिक पॉइंट बताए हैं। पहला पॉइंट ये था कि या तो आपका बिजनेस सेल आउट हो गया है, टेक ओवर हो गया है, या फिर किसी और other entity ने आपको एक्वायर कर लिया, टेक ओवर में ही वो कवर हो गया। दूसरा पॉइंट बेसिक आपका ये है कि आपकी जो थ्रेशोल्ड लिमिट है, मीन्स आपने माइग्रेटेड हो, आप पहले से वैट से लेकर के आप इसमें GST में आए हो। माइग्रेशन का मतलब मैं सीधे सीधे बताना चाहूँगा कि पहले जो लोग वैट यूज़ करते थे, वैट से सीधा उन्हें GST में लाया गया। वो टैक्स अमेंडमेंट के बाद आपको ऐसे कुछ मैंडेटरी पॉइंट्स आ गए थे उसमें, जिसकी वजह से आपको GST लेना पड़ा था। तो वो एक पॉइंट हो गया, आपने GST ले लिया कि कुछ लोगों ने तुरंत कैंसिल करा था, बट जो नहीं कर पाए थे, अगर वो कैंसिल करना चाहते हैं तो उनको दो चीज़ें बात ध्यान रखनी होगी। पहली बात कि आपकी जो थ्रेशोल्ड लिमिट है, मींस अगर आप किसी ऑल ओवर इंडिया में किसी भी एरिया में रहते हैं तो वहाँ की जो एप्लीकेबिलिटी है थ्रेशोल्ड लिमिट की, उस लिमिट को आप चेक करें, इसके अंदर आपका टर्नओवर आना चाहिए। अगर वो नहीं होता है तो दूसरा ऑप्शन, आपका जो सप्लाई आप करते हैं वो एग्जेम्प्टेड है, तो आप कैंसिलेशन कराना चाहते हैं, क्योंकि टैक्स तो हालांकि वैसे भी नहीं जा रहा है, तो आप चाहते हैं कि इसमें मैं GST का चक्कर में ना पड़ के मैं इसे कैंसिलेशन करा लूँ, वो आपकी मर्जी है। ये तो हो गए आपके दो बेसिक पॉइंट जो GST में कैंसिलेशन कराने के लिए ज़रूरी होते हैं। तीसरा आपका है वॉलंटरी बेसिस पे आप कैंसिलेशन कराना चाहते हैं, ठीक है, ये तीन चीज़ें हो गई। और वॉलंटरी में सबसे ज़रूरी बात है कि अगर आपने खुद अपनी मर्ज़ी से GST लिया था और अब आप खुद अपनी मर्ज़ी से चाहते हो कि मैं कैंसिलेशन करा लूँ, तो दोस्त इतना पॉसिबल नहीं है, इतना ईजिली पॉसिबल नहीं है, बिकॉज आपको एटलीस्ट उसको GST एक साल तक रन करना होगा, एक साल तक आपको प्रॉपर रिटर्न करनी होगी, एक साल के बाद ही आप वॉलंटरी GST को कैंसिल करा सकते हैं। तो ये थे हमारे तीन बेसिक पॉइंट्स जो कि इस वीडियो में मैं कवर करना चाहता था कि कैंसिलेशन अगर आप जो दूसरा टाइप है, मींस खुद से अगर आप करना चाहते हैं कैंसिलेशन, तो वो कैसे कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो जो इसके बाद आएगी उसमें मैं आपको बताऊंगा कि हमारे अगर टैक्स असेसिंग जो ऑफिसर हैं वो अपने वे से कैंसिलेशन के लिए कैसे आपको नोटिस भेज सकते हैं या क्या-क्या सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं जिसके थ्रू आपको कैंसिलेशन के लिए शो कॉज नोटिस आ सकता है। वो दूसरा पॉइंट हो गया। उसके बाद इसी वीडियोस के रेगुलर कंटेस्ट में मैं बातें करूंगा कि मतलब प्रॉपर अगर आप देखा जाए तो प्रॉपर कैंसिलेशन कैसे आप कर सकते हैं खुद से, या फिर अगर नोटिस आती है तो नोटिस का रिप्लाई कैसे करना होगा। ये वीडियो की पूरी एक सीरीज़ होगी जो कि हमारे इस यूट्यूब चैनल पे ही आपको अवेलेबल होगी और नेक्स्ट बाय नेक्स्ट सारी वीडियोज़ आपको इसी यूट्यूब चैनल पर मिल जाएंगी।
बाकी की पहले जितनी भी वीडियोस हैं GST से रिलेटेड आप जाकर उन्हें भी देख सकते हैं। इससे पहले मैंने बहुत सारी GST की वीडियोस बनाई है। अभी रिसेंट में मैंने फॉर्म्स के ऊपर भी वीडियोस बनाई थी और मेरी अदर वीडियोस भी हैं जो आप चाहें तो मुझसे देख सकते हैं सेम यूट्यूब चैनल में। मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि Tax4wealth जो है वो इस समय अमेज़ॉन फायर टीवी पे, एंड्रॉयड टीवी पे, एप्पल टीवी पे और आपका क्या बोलते हैं अमेज़ॉन फायर टीवी वगैरह सब पे है अवेलेबल। आप फॉलो करना चाहें तो हमें आप ट्विटर, फेसबुक, इंस्टाग्राम सब जगह फॉलो कर सकते हैं। हमारी वीडियोस से अगर आपको कोई मींस कमेंट उधर के आता है या कोई क्वेरी होती है तो आप कमेंट में क्वेरी भी ले सकते हैं। जैसे कि एक लास्ट वीडियो थी सर की, उस पर एक क्वेरी आई थी कि सर GST से रिलेटेड मुझे रिटर्न्स भरने में प्रॉब्लम हो रही है, तो उस क्वेरी का हमारा जो सोल्यूशन था वो आप जा कर के उस वीडियो पर खुद देख सकते हैं कि हमारा विद इन सम आवर्स आपका रिप्लाई हमने कर दिया था। तो उसके बेस पे हमारी आपकी जो कॉन्टीन्यूटी है हम हमेशा मेंटेन करके चलते हैं। तो आप चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं कि हमारी वीडियो से आपको मींस क्या क्या क्वेरीज निकल के आ रही हैं, क्या क्या डाउट्स आपको हैं जो आपके सॉल्यूशन में चाहिए। हम हमेशा आपके हेल्प के लिए बने हैं। Thanks and have a nice day.